Now guys we continue with illustration 6, this is the most important illustration of this chapter probability Savita और हमीदा ये बड़ी याद रखना क्योंकि लगबग नाम भी चेंज नहीं होते है इस question का concept क्या है आपको पता दू यहापे बोला गया है आपको जो probability निकालनी है वो probability में बोला गया है कि Savita और हमीदा दो friends है और पहली probability में बोला गया है कि इन दोनों friends का birthday same day पे नहीं है have different birthdays और second condition में बोला है कि they have the same birthdays अब सीधी से बात है आप खुछ सोचो पहले discuss कर लेते हैं क्योंकि वैसे question में कुछ नहीं है आपको जो logic समझ में आना चाहिए वो है अगर किसी दो बंदो का दो friends का दो बंदो का birthday same day पे अगर होगा तो वो एक ही दिन होगा ना और different birthdays अगर होंगे तो वो कितने दिन होंगे 364 days होंगे देखो अगर एक हम normal year की बात कर रहे हैं leap year की बात नहीं कर रहे हैं तो normal year में 365 days होते हैं Now suppose कर लो कि काविया का और ये शागा same day पे birthday है तो वो एकी दिन होगा for example 31st Jan, 2nd Feb, 5th March, 4th April, 10th May, एकी दिन होगा ना अगर जो भी होगा वो दिन तो एकी होगा तो जब same birthday था तो इनकी probability का answer आया 1 by 365 ठीक है तो but obvious है कि दूसरी condition इसकी opposite है they have different birthdays तो दूसरी condition exactly इसकी opposite है तो अगर 365 days में से एकी दिन पे same birthday होना है तो बाकी के जितने भी दिन बच गए उन पे different birthdays होगा इसका कोई और क्योंकि देखो इसी तरह ही निकाला जाएगा यहाँ पे क्या है पहले आपको same birthday के देखो जबकी condition कुशन में पहले different birthdays की देखी रखी है लेकिन आपको same birthday के बारे में सोचने का तो ही आपको explanation आएगा अगर आपको self explanation चाहिए तो simple सा आप example लेके देखने का कि दो बंदे हैं इन दोनों का same birthday होगा तो वो एकी दिन होगा कोई भी दिन होगा लेकिन वो होगा तो एक दिन तो 365 में से एक ही ऐसा दिन है जिस पे same birthday है तो different birthday होता तो 364 days आते है ठीक है तो यहां पर सबसे पहले हम लिखेंगे total number of days in a year normal year यह regular year लिखने की जरूत नहीं है क्योंकि leap year होता है तो mention करना होता है leap year बाकि normal year year therefore total number of primary outcomes is n that is about event banao a equals to event that सविता एंड हमिदा या हमिदा एंड सविता कुछ भी लिख सकते हो है है डिफ्रेंड बर्थडेज बर्थडेज और यह एक इकलोता ऐसा question है जिसका आंसर चेंज नहीं हो सकता इसका अंसर यही रहेगा अगर साल के 365 days हैं तो अंसर यही आने वाला है डिफ्रेंट बर्थडे हुआ तो 364 by 365 भी आएगा सेम बर्थडे हुआ तो 1 by 365 आएगा क्योंकि इसकी questioning की change कुछ भी नहीं हो सकता खाली नाम 365 में से 1 minus कर तो आप बोलो कि sir 1 क्यों minus कर रहे हो क्योंकि एक ही दिन ऐसा है जिस दिन सेम बर्थडे होगा तो आपको क्या चाहिए आपको सेम बर्थडे थोरी चाहिए आपको चाहिए different birthdays again therefore probability of a equals to m by n that is 364 by 365 now second event that Savita and Hamida have same birthday okay therefore total number of favorable outcomes is m that is 1 ठीक है so probability of b equals to m by n 1 by समझ में आया देखो आप कभी भी different birthday का explanation directly नहीं दे सको कि तो पहले आप यह सोचो कि अगर सेम बर्थडे हुआ तो वह की दिन पर होगा ठीक है इसलिए m आ जाएगा वन अब उसके अलावा क्योंकि देखो यह दोनों condition एक दूसरे के opposite है आप वह वाला भी formula यूज कर सकते थे इसमें प्लस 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 प्लिमेंट equals to one तो भी आ जाता तो भी सेम आंसर आता क्योंकि यह दोनों एक दूसरे के opposite है have same birdies have different birdies सबस्च में आया अब तुम्हारा textbook का question number seven निकालो candy वाला कि शिक्स फिफ्ट और सेवन्थ कर लिया हमने six question ओके six question में देखो एक बैग या एक box के अंदर कुछ candies है कितनी candies है पहला सम है जहां पर टोटल नहीं दिया हुआ है तो आपको एजियूम करना है कि N candies है कितनी candies है because we don't know how many candies are there और कभी भी किसी का number जब एजियूम करना होता है न तो जादा तर हम N लेते ठीक है बाकी आप कोई भी लेटर ले सकते हो अब यहां कहा गया है अब बैग कंटेंस लेमन फ्लेवर्ड कैंडि ऐसे बोल दिया कि जो जो भी candies अंदर जितनी भी candies है वो कितनी है पता नहीं लेकिन जितनी भी है वो lemon flavored है ना माली नी टेक्स आउट one candy without looking into the bag without looking मतलब randomly ठीक है माली नहीं नहीं हाथ डाला एक candy लेकिन भाई जो भी candy निकलेगी निकलेगी तो lemon flavored ही क्योंकि है lemon flavored what is the probability that she takes out an orange flavored candy अब यह जादू तो नहीं हो रहा है पहले आपको दिखाया lemon flavored है देखो कौन सी निकली orange flavored है से तो होगा नहीं तो orange flavored candy निकलेगी ही तो M क्या हो जाएगा और N क्या है N N ही है आपने N को N ही माना है तो टोटल को माना है नो देखो एक तुम्हारा प्राइमरी आउटकम वाला N उसको हम टोटल से डिनोट करते हैं लेकिन यहां पर मैं एन किसको बोल रहा हूं जो टोटल नंबर है जैसे हम बोलते हैं टोटल कितना है टेन है ट्विंटी है वैसे उस टोटल को हमने एंड लिया है और फिर सेकेंड बोला है आए वाट इस द प्रवाइबिटी दच शी टेक्स आउट अउट लेमन फ्लेवर्ड कैंडी तो सारी कि सारी लेमन फ्लेवर्ड कैंडी तो है ठीक है तो यहां पर हम लोग सब से पहले लेट टोटल नंबर ओफ लेमन फ्लेवर्ड कैंडीज इन बैग और बॉक्स इन बैग बी एन जो टोटल नंबर है न वही सपोज बीस है पचीस है जितने भी है उसको हमने बोला एन ठीक है therefore total number of primary outcomes रैसे लिखने की जरूत नहीं है total number of primary outcome को n बोलते है और n है क्या n ही है आप second time नहीं भी लिखोगे तो चलता है ठीक है? अब आप एवेंड बनाओ, event that Malini takes out an orange flavored candy. ठीक है? Therefore, total number of favorable outcomes is M that is 0 क्योंकि अंदर सिर्फ lemon flavored ही है, ठीक है? So, probability of A equals to M by N, 0 by N that is probability भी 0 होगी Now, second condition, event that Malini takes out a lemon flavored candy or candies Therefore, total number of favorable outcomes अब देखो जब इसमें confusion हो ना इसके answer में तो आपको सोचने का पहले वाले कोशन सोचने के कि आज आज बैग में से suppose कर लो आपको red ball निकलने और बैग के अंदर red ball है, green भी है, white भी है तो जब आपको red निकलने होते थे, तो red का answer क्या लिखते थे, जितने total red होते थे वही लिखते थे ना, 5 अगर red होते तो आप क्या लिखते है, M में, phi लिखते तो आपको जो निकालना है वो lemon flavored candies है, तो lemon flavored candies का total क्या है तो आएगा, so probability of B equals to M by N, so M by N है और N by N है तो answer आएगा, so it is sure event Is that clear?